सब्सक्राइब कीजिए Passi Champ चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
So welcome back guys, आज बात करेंगे disulfiram tablet के बारे में, जिसे एंटाबस के नाम से भी जाना जाता है। और गाइस हमारे Passi Champ फैमिली के मेंबर हैं समीर खान, उन्होंने dizone tablet के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने के लिए बोला था। साथ ही एंटीडोट के बारे में भी उन्होंने बोला था कि वीडियो बनाएं और साथ ही एंटीडोट का भी बताएं, क्योंकि गाइस disulfiram एक शराब छुड़वाने की मेडिसिन है, मतलब कि जिन्हें alcohol एडिक्शन हो जाता है इस tablet से शराब छुड़वाई जाती है। तो उन्होंने एंटीडोट का भी बताया था कि अगर बाय चांस पेशेंट इस tablet को लेने के बाद शराब पी ले और जो रिएक्शन होती है शरीर में, जो पेशेंट सफ़र करता है, जो उसे प्रॉब्लम होती है, तो एक एंटीडोट भी बता दे ताकि पेशेंट को वो तकलीफ़ ना हो। तो गाइज़ ये जो वीडियो है ये डेडिकेटेड वीडियो है disulfiram tablet के बारे में। और ये जो disulfiram है ना, ये जेनरिक नाम है। वैसे जो पॉपुलर इंडिया में इसके ब्रांड्स हैं वो हैं dizone, इस्पोरल, tyfusin, कुछ इसके पॉपुलर ब्रांड्स हैं इंडिया में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो disulfiram tablet है इसको किस किस कंडीशन में यूज़ करना है। एक्चुअली गाइस जो पॉपुलर क्वेश्चन है ना कि इसका एंटीडोट क्या है, इसके बारे में आप जानकर करेंगे क्या अगर आपको प्रॉपर जानकारी नहीं है कि ये tablet कैसे काम करती है, कैसे और किस कंडीशन में इसको देना है, कितना देना है, कैसे देना है, कितने टाइम तक इस tablet को देना है, और पेशेंट की कंडीशन भी डिपेंड करती है कि पेशेंट टॉलरेट तो कर सके ना इस मेडिसिन को लेने के लिए। लेकिन अगर आप फिर भी जानना चाहते हैं ना एंटीडोट के बारे में, तो मैं आपको बता देता हूँ। फोमेपिजोल इसका एंटीडोट है और एक सिंगल डोट अगर आप देते हैं इसकी फोमेपिजोल की डेढ़ ग्राम की जो होती है एक्चुअल, और ये आपको एंटीजोल नाम से कहीं पर भी मिल जाएगा। और एक सिंगल डोज अगर आप देंगे तो पेशेंट की जो तकलीफ़ उससे हो रही है ना वो ठीक हो जाएगी। लेकिन आप जानकर क्या करेंगे, कम से कम प्रॉपर जानकारी तो आपको होनी चाहिए ना इस tablet को देने से पहले। तो अगर आप disulfiram tablet को देने जा रहे हैं ना किसी भी पेशेंट को, तो ये वीडियो प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखना बिना स्किप किए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप गलती से किसी भी व्यक्ति की जान ले लें। क्योंकि देखा गया है कि अगर ये tablet गलत तरीके से किसी भी व्यक्ति को दे दी जाती है ना, तो उसे ज़िंदगी भर भुगतना पड़ता है, इवन पेशेंट की डेथ भी हो जाती है। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखना। तो इस वीडियो में disulfiram के बारे में पूरी तरह से डिस्कस करेंगे। तो वेलकम बैक गाइस, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सनी कुमार, और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
एक्चुअली गाइस क्या होता है कि वीडियो देखकर हम लोग अनजाने में किसी भी व्यक्ति को disulfiram tablet दे देते हैं, क्योंकि जो सामने वाला है ना वो शराब की लत से जूझ रहा होता है और शराब पीना तो देखिए वैसे भी अच्छा नहीं होता, इवन वो अपनी बॉडी को तो ख़राब करता ही है, ठीक है, उसके जो ऑर्गन है लीवर किडनी तो डैमेज होती ही है, साथ ही घर में जो लड़ाई झगड़ा और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती हैं, जो शारीरिक और मानसिक रूप से वो परेशान होता है वो भी अलग होता है, और घर का वातावरण भी ऐसा हो जाता है, और ऐसे में तंगी में आकर हम अनजाने में ये tablet उस व्यक्ति को दे देते हैं। और असर क्या होता है कि जो वो tablet देने के बाद जो व्यक्ति के साथ होता है ना, वो तो उसी व्यक्ति को पता होता है या फिर देखने वाले को होता है। तो ये नहीं है कि ये वीडियो मैंने एकदम से ही बना दी हो, बिना सोचे समझे ही मैं बोल रहा हूँ आपसे और वीडियो मैंने शूट करी और वीडियो को मैंने अपलोड करके आपको बता दिया, ऐसा नहीं है। अगर वीडियो पर व्यूज़ भी आते हैं और अब मैंने आपको झूठी जानकारी दी है गाइस, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। मुझे सिर्फ आप लोगों का सच्चा प्यार ही चाहिए और इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत सारी मेहनत करी है, बहुत सारी रिसर्च करी है, खुद का मेरा एक्सपीरियंस भी है जो मैंने आ, लोगों को ट्रीट करके देखा है, साथ ही जिन लोगों ने disulfiram tablet को लिया है और जो जो उन लोगों के साथ हुआ है ना, वो सब चीज़ें भी मैंने इस वीडियो में डिस्कस करी हैं कि किस किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है अगर वो शराब को ले लेते हैं, कौन कौन सी उन्हें तकलीफ़ें होती हैं, और ख़ुद का एक्सपीरियंस भी है कि कैसे लोगों को मोटिवेट करना चाहिए, किस कंडीशन में इस tablet को देना चाहिए, कितने टाइम तक देना चाहिए। कुछ मैंने किताबों की मदद ली है, कुछ मैंने लोगों के आर्टिकल्स पढ़े हैं, कुछ लोगों के एक्सपीरियंस से मैंने पता किया है। तो ये सब चीज़ों का जो निचोड़ है ये इस वीडियो में मैंने डालने की कोशिश करी है और ये सब चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ज़रा टाइम वेस्ट नहीं करते, लेट्स डाइव इनटू इट. तो गाइस सबसे पहले तो disulfiram tablet के बारे में पता होने से पहले आपको इसका मोड ऑफ एक्शन, मतलब कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, मतलब कि ये शरीर में काम कैसे करती है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो गाइस सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं। तो गाइस क्या होता है कि जब भी कोई व्यक्ति शराब को पीता है, मतलब कि alcohol को पीता है, तो alcohol को केमिस्ट्री में ना इथेनॉल कहते हैं। तो जब भी किसी की भी बॉडी में इथेनॉल जाएगा तब ये एसिटाइल में बदलता है, मतलब कि ब्रेकडाउन होता है, शरीर उसको पचाने के लिए ना उसको तोड़ता है, तो एसिटाइल में ये बदलता है। उसके बाद जब ये जो स्टेट होती है ना एसिटाइल की, तो ये इसमें क्या होता है कि अगर इसकी ज़्यादा मात्रा ब्लड में रहती है या फिर एसिटाइल में जब ये ज़्यादा टाइम तक रहता है, इसकी मात्रा जब बढ़ती है, तो जो लोग जिन्होंने कभी-कभी शराब पी होती है और ज़्यादा वो शराब को पी लेते हैं ना, तो एसिटाइल की ब्लड में जब मात्रा ज़्यादा होती है तब उनको सिर में दर्द होता है, नोजिया वोमिटिंग होती है, दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है। ऐसा तभी देखने को मिलता है जब कभी कभार लोग पीते हैं शराब को। और आपने भी सुना होगा कि सोकर उठते हैं तो उनका जो जो सिर है वो दर्द कर रहा होता है, या जो लोग कभी कभार शराब पीते हैं ना और ज़्यादा पीने पर उन्हें वॉमिटिंग हो जाती है, दिल की धड़कन बढ़ती है, घबराहट, बेचैनी होती है, वो इसी कारण होता है। जो इथेनॉल है वो एसिटाइल डिहाइड में बदलती है और जो एसिटाइल डिहाइड है उसका जो ज़्यादा लेवल है उसके कारण ये सब कॉम्प्लिकेशंस होती है पीने वाले को। फिर क्या होता है कि जब एसिटाइल डिहाइड बन जाता है उसके बाद जो शरीर है उसे एसीटेट में बदलता है। ऐसे में क्या होता है कि जो पीने वाला है ना उसे शराब का पूरा नशा हो जाता है, जो उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो इफेक्ट हो जाता है और जो पीने वाला है उसको पूरा नशा हो जाता है, उसे आसपास की चीज़ों का पता नहीं लगता। जो स्टेट होती है ना शराबी की, शराब को पीने के बाद वो स्टेट हो जाती है जब जो इथेनॉल है वो एसिटाइल्डिहाइड से एसीटेट में बदलती है। ओके, तो यहाँ पर जो disulfiram का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज जो disulfiram है ना ये एसिटाइल्डिहाइड के बाद जो एसीटेट की स्टेट है उसको नहीं बनने देती। मतलब क्या होता है कि जो एसिटाइल्डिहाइड है उसका लेवल ब्लड में बढ़ता जाता है और ऐसे में क्या होता है कि पेशेंट को, जब पेशेंट disulfiram tablet के ऊपर होता है और उसके ऊपर होने पर, मतलब कि उसने tablet खा ली, खाने के बाद अगर वो शराब को पीता है, मतलब इथेनॉल को पीता है, ठीक है, शराब को पीने के बाद उसके शरीर में उसकी दिल, दिल की जो धड़कन है वो बढ़ेगी, उसको घबराहट बेचैनी महसूस होगी, सिर में बहुत ज़्यादा दर्द होगा, हैवी स्वेटिंग होती है, चेस्ट पेन होता है। और जो मैंने पर्सनली लोगों से बात करी है तो उन्हें लगता है कि जो उनका दिल है बहुत ज़ोरों ज़ोरों से धड़क रहा है, दिल धड़कता धड़कता बाहर आ जाएगा, चेस्ट में पेन होता है, चेस्ट पूरी टाइट हो जाती है, सिर फटने को होता है, घबराहट बेचैनी होती है। इवन कई लोगों की तो जो स्टूल है वो बीच में निकल जाता है और यूरिन भी पास कर देते हैं। ऐसी कंडीशन होती है जब लोग disulfiram को शराब के साथ ले लेते हैं। ओके, तो ये था इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अब बात करते हैं कि किन लोगों को आपको ये tablet देनी चाहिए। तो गाइज मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि कभी भी ऐसे लोगों को ये tablet भूल कर भी ना दे देना जो काफ़ी लंबे समय से शराब को पी रहे हों। एक्चुअली गाइज क्या होता है कि हम लोग कहीं से भी इंफॉर्मेशन गेन तो कर लेते हैं कि इस tablet से शराब छूटती है और अनजाने में हम इस tablet को दे देते हैं हमारे चाहने वाले को। हम चाहते हैं कि वो शराब को ना पिए, चाहे वो हमारा ब्रदर हो या फिर हमारे फादर हो या फिर हमारा हस्बैंड हो। ओके, तो आपने दी तो उसकी भलाई के लिए है, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप इस tablet के बारे में पूरी तरह से जानकारी को जानना चाहते हैं। तो गाइज़ अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो प्लीज़ इसे उन लोगों को भूल कर भी मत देना जो लंबे समय से शराब को पी रहे हैं, ठीक है। तरीका भी मैं बताऊंगा कि उन लोगों को कैसे देना है, लेकिन भूल कर भी ऐसा मत करना, बिना बताए इस tablet को मत देना, क्योंकि पेशेंट का मोटिवेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मानसिक रूप से तो है, मतलब कि मेंटली तो उसे प्रिपेयर होना पड़ेगा, साथ ही उसे फिजिकली भी प्रिपेयर होना पड़ेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि उस थोड़ा सा मोटिवेट आपने कर दिया, ठीक है, और एक दिन उसने शराब नहीं पी और दूसरे दिन उसने शराब पी ली और उसका जो शारीरिक जो उसकी बॉडी है वो शराब को छोड़ने लायक ना हो, या फिर उसको डिजीज़ हो, किडनी डिजीज़, लीवर डिजीज़ या हार्ट डिजीज़, या फिर उसको सांस की बीमारी हो। अगर आपने ऐसे में इस tablet को दिया ना तो पेशेंट की डेथ भी हो जाएगी। और ये बात सच्ची भी है और आपने बहुत सारे केसेस भी देखे होंगे ऐसे। कमज़ोर दिल वाले पेशेंट को या सांस वाले जो पेशेंट है ना, अगर आप उस इस tablet को उन लोगों को देते हैं तो डेथ भी हो जाती है, तो सोच समझ कर देनी चाहिए। तो इन लोगों को बिना बताए तो पहली बात तो कभी नहीं देनी चाहिए। और किन लोगों को बिना बताए आप दे सकते हैं? ऐसे लोग जिन्होंने अभी-अभी शराब को पीना शुरू किया हो, मतलब कि हफ्ता दस दिन या पंद्रह दिन या महीना हुआ हो और बीच-बीच में कभी-कभी वो पीते हो ना, और आपको लगता है कि वो हैबिचुअल हो जाएंगे, उनको आदत पड़ जाएगी, ऐसे लोगों को आप बिना बताए दे सकते हैं, ठीक है। ऐसे में बहुत अच्छा वर्क करती है। कैसे देना है? पहली बात तो देखिए, इसका जो असर है वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बता दिया था कि इथेनॉल मतलब कि शराब के साथ ही होता है, तो भूल कर भी आप इसे शराब के साथ मत दे देना। लोग समझते हैं कि भाई उसको खाने में देंगे, पानी में देंगे, जूस में देंगे, दूध में देंगे तो उसको पता लग जाएगा कि भाई ये स्पेशल चीज़ आ रही है तो इसमें गोली होएगी या कोई लफड़ा होगा तो वो लेगा नहीं, इसलिए शराब में मिला के दे देते हैं। तो भाई शराब के साथ तो उसका पहले ही रिएक्शन हो रहा है, अगर आप उसको शराब के साथ ही देंगे तो उसको तकलीफ़ होगी, तो इसलिए कभी भी उसको शराब के साथ मत देना, उसको थोड़ा सा पहले बता देना। अगर नहीं बता सकते तो ऐसे भी दे सकते हो, खाने में रोटी में दे सकते हो और सब्जी में दे सकते हो। तो उसको साथ ही उसको मेंटली भी उसके दिमाग में डालना है कि शराब से आज, आज के टाइम में जो शराब है वो बेकार क्वालिटी की आ रही है, या फिर आप कुछ भी, कुछ भी आपको उसके दिमाग में ये चीज़ बिठानी पड़ेगी कि आपको इस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलेंगे। आप जब श-, जो मैंने आपको बताई है ना रिएक्शन होती है, सिर में दर्द होता है, घबराहट बेचैनी होती है, तो आपको उसके दिमाग में भी ऐसी चीज़ें बिठानी पड़ेगी।
ठीक है। और उसको डर बिठाना पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ें होंगी, उसने शराब तो पीनी ही है, ठीक है। और इस tablet का सबसे बड़ा जो बेनिफिट ये है, लोगों को जो लगता है ना कि ये tablet हम देंगे तो उसको वो शराब छोड़ देगा, तो गाइज़ एक बात तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देने वाला हूँ कि ये tablet कोई मंत्र या कोई जादू नहीं है कि उसे लत नहीं होगी या उसे इच्छा नहीं होगी या जो उसका मन है वो शराब पीने के लिए नहीं करेगा, उसका दिल भी करेगा, उसे चाह भी होगी और उसे जो तलब है ना, शराब की जो तलब उठती है वो भी होगी शराब पीने की। लेकिन जो डर होता है ना, जो उसे दर्द महसूस होता है, जो उसे तकलीफ़ें दुख महसूस होता है ना इस tablet को लेने के बाद, यही डर उसे शराब से दूर रखेगी। मेरा कहने का मतलब आप समझ रहे हैं ना कि ये जब भी tablet आप किस उस व्यक्ति को देंगे ना, तो जो इस tablet के रिएक्शन है alcohol के साथ, जो रिएक्शंस आती हैं जो कि मैंने आपको बताया, जो तकलीफ़ उसको होगी ना, यही तकलीफ़ उसे शराब से दूर रखेगी। ऐसे में पहले तो आपको जो जो व्यक्ति शराब पी रहा है ना, कभी कभार पी रहा है, पहले तो आपको उसके दिमाग में बिठानी पड़ेगी कि शराब को पीने के बाद ऐसी ऐसी दिक्कतें हो सकती है, फिर आप उसको दें बिना बताए। लेकिन अगर आप कैपेबल हैं उसको मोटिवेट करने में, अगर आप उसको मोटिवेट कर देते हैं ना शराब को छुड़वाने के लिए, अब मैं मोटिवेट वीडियो तो नहीं बता बना सकता क्योंकि मेडिकल चैनल है, मोटिवेट के लिए बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियो होंगी, आप उनमें से किसी भी वीडियो को देख लेना, ठीक है। मोटिवेट करें, अगर उसका दिल और दिमाग है कि वो शराब छोड़ सकता है तो उसे आप ये tablet दे सकते हैं। अब यहाँ पर कई लोग कहेंगे कि भाई फिर पैसे खर्च करने का क्या फ़ायदा, हम तो ऐसे ही शराब को छोड़ सकते हैं। लेकिन गाइज़ ऐसा नहीं होता। जो कभी कभार शराब पीते हैं ना, मतलब कि जिन्हें आदत बनने ही वाली है, तो ऐसे में क्या होता है कि दिल तो चाहता ही है, दिमाग तो चाहता ही है कि भाई हम कभी कभार ही शराब पीते हैं तो tablet पे पैसे ख़राब करने का क्या फ़ायदा, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, आप ये tablet लेंगे ना, और अगर आपने गलती से शराब पी ली तो जो आपको दुख और तकलीफ़ होगी उसके बाद आप कभी भी शराब को हाथ नहीं लगाएंगे। लेकिन अगर आप बिना इस tablet को यूज़ किए शराब को पिएंगे ना, तो आपको आदत नहीं छूट पाएगी। आपका दिमाग और दिल कहेगा कि चल यार एक पैग मार लेते हैं, एक बारी पी लेते हैं, कल से छोड़ देंगे, परसों से छोड़ देंगे, शराब पीना तो, शराब छोड़ना तो बहुत आसान है, मैं कल से छोड़ दूंगा, परसों से छोड़ दूंगा, थोड़ा सा पैग मार लेता हूँ, किसी को पता नहीं लगेगा। ऐसे करते करते आदत बन जाती है। इसीलिए इस tablet को लेना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप इस tablet को लें और कितने टाइम तक ले सकते हैं, तो गाइस कम से कम आप इसे एक साल तक, जो कट्टर शराबी है ना, पूरे पियक्कड़ हैं, उन्हें कम से कम ये tablet एक साल से दो साल तक आप दे सकते हैं।
और जो कभी कभार पीते हैं कम से कम छः महीने तो वो इस tablet को ले सकते हैं ताकि उन्हें आदत ना पड़े, ठीक है। तो किन लोगों को ये tablet देनी चाहिए? तो गाइस देखिए, जो आपको लग रहा है कि वो कमज़ोर नहीं है शारीरिक रूप से और उसे किसी भी तरह की कोई बीमारी भी नहीं है, तो उसको ये tablet लेनी चाहिए। पहले तो उसे मेंटली आप प्रिपेयर करें, मोटिवेट करें। अब मैं आपको प्रोसीजर बता रहा हूं कि इस tablet को कैसे लेना होता है, ठीक है। तो जो लोग शराब को छोड़ना चाहते हैं उनके लिए तो गाइज इस tablet का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और ये एक लाइफ चेंजिंग ड्रग है। अगर आप शराब को छोड़ना चाहते हैं, अगर आप शराब को छोड़ना चाहते हैं ना और आपने पक्का मन बना लिया कि हाँ मैं शराब को छोड़ सकता हूँ, तो ये जो tablet है ना disulfiram गाइज, ये एक लाइफ चेंजिंग ड्रग है अगर आप शराब को छोड़ना चाहते हैं। कैसे? देखिए, पहले तो कम से कम आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि हाँ भाई मैंने शराब छोड़नी है, या फिर आप जिसकी शराब छुड़वाना चाहते हैं आपको उसको मोटिवेट करना पड़ेगा। अगर वो बहत्तर घंटे तक शराब को नहीं पीता तब आपको इस tablet को देना चाहिए। एक्चुअली गाइस मैंने जो स्टडी करी है उसके हिसाब से बहत्तर घंटे तक हमारी बॉडी में इथेनॉल का जो शराब है, alcohol है, उसका असर रहता है। ऐसे में अगर आप इस tablet को देते हैं तो उसको रिएक्शन होगी और उसको जो रिएक्शन होगी ना, नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक और जो चेस्ट पेन है वो होगी और ऐसे में उसको तकलीफ होगी। इसीलिए बहत्तर घंटे तक उसको शराब के बिना रहना पड़ेगा और फिर disulfiram tablet का आप जो कोर्स है वो शुरू करें, ठीक है। तो <clears throat> पहले उसको मोटिवेट करें, ठीक है, फिर आप बताएं, बताने के बाद tablet को दें। साथ ही गाइस कुछ ऐसी चीज़ें भी मैं बता रहा हूँ। कई लोग क्या होता है कि तीन दिन तक शराब तो नहीं पीते लेकिन अनजाने में ऐसी चीज़ भी पी लेते हैं जिसके अंदर एथेनॉल होता है। तो ऐसे में अगर आप वो चीज़ भी लेंगे ना तो अनजाने में जो tablet है उसका रिएक्शन भी देखने को मिल सकता है। तो वो चीज़ें हैं माउथ वाश जिसके अंदर इथेनॉल हो, साथ ही कोई भी कफ मेडिसिन होती है जिसके अंदर alcohol होता है तो वो भी चीज़ आपने नहीं लेनी। साथ ही गाइस विनेगर भी आपने नहीं लेना। परफ्यूम के अंदर alcohol होता है तो इसलिए आपने परफ्यूम का भी यूज़ नहीं करना। आफ्टर शेव का भी गाइस आपने यूज़ नहीं करना है। और हेयर डाइज आती हैं वो उसका भी आपने यूज़ नहीं करना क्योंकि इसके अंदर जो इथेनॉल होता है उसके कारण आपको रिएक्शन देखने को मिल सकती हैं, ठीक है गाइस। तो शराब का बहत्तर घंटे तक तो आपने यूज़ नहीं करना, ठीक है। फिर इस tablet को आपने पानी के साथ लेना है। ढाई सौ एम जी की tablet आपने लेनी है सुबह और शाम को। आप खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, खाने के साथ भी ले सकते हैं। इस tablet का कोई भी टेस्ट नहीं होता, टेस्टलेस होती है, पानी में डिज़ोल्व भी हो जाती है, ठीक है। कोई कलर नहीं होता इस tablet का पानी में मिलने के बाद, ठीक है, पानी में डिज़ोल्व हो जाती है, ठीक है। तो अब बात आती है कि जो लोग मतलब कि शराब को कभी कभार पीते हैं, अगर वो tablet ले लेते हैं तो कई बारी वो शराब को पी भी लेते हैं। तो ऐसे में क्या है कि जिन लोगों को आप बिना बताए इस tablet को दे रहे हैं ना, ठीक है, जो कभी कभार पीते हैं, और अगर वो शराब को पी लेते हैं तो क्या करते हैं, कई लोग इस tablet को दो दे देते हैं या तीन दे देते हैं इकट्ठी पानी या फिर सब्जी में या रोटी में मिलाकर। तो गाइस ऐसा ना करें, इस tablet का असर ना कम से कम तीन हफ्ते तक रहता है ब्लड में, ठीक है। तो आप हैवी डोज को ना करें कभी भी, क्योंकि अगर जितनी ज़्यादा हैवी डोज होगी ना, और अगर उसने ज़्यादा alcohol पी ली या alcohol जो पीता है तो उसका ज़्यादा असर होगा, और ऐसे में जो पेशेंट है उसको जान पर बनाएगी, और मैं बोलना नहीं चाहता उस चीज़ के लिए, इसलिए आप हैवी डोज का कभी भी यूज़ ना करें। सामान्य से सामान्यतः जो इसकी डोज है ढाई सौ एम जी की सुबह शाम आप दें, और धीरे धीरे जब आप इसको रेगुलर देंगे ना तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाएगी। लेकिन फिर भी देखिए बिना बताए इसे अच्छा है कि आप पेशेंट को मोटिवेट करके इस tablet को दें, ठीक है। तो गाइज़ अब मैं आपको बताता हूँ कि ये tablet जो है इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं। देखिए रिएक्शन तो alcohol के साथ होगी, लेकिन कई बारी क्या होता है कि कई पेशेंट हैं उन्हें डिजीनेस हो सकती है, या फिर हेडेक हो सकता है, या फिर रैशेज़ हो सकते हैं। ये इस tablet के साइड इफ़ेक्ट्स हैं। और ऐसे में क्या है कि अगर आपको साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं ना तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, ठीक है। और मैं तो ये चाहता हूँ आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि एक बार अगर जो लोग पूरे पियक्कड़ हैं ना, जो काफ़ी लंबे समय तक शराब पी रहे हैं, तो वो किसी साइकेट्रिस्ट से मिल लें, ठीक है। वो डॉक्टर अच्छे से कंसल्ट करेंगे, पूरी की पूरी हिस्ट्री लेनी पड़ती है, पूरा पैटर्न जानना पड़ता है, उसका लाइफस्टाइल जानना पड़ता है। कई बारी क्या होता है कि जो व्यक्ति है जो शराब पी रहा है ना, वो किसी मानसिक बीमारी से जूझ रहा होता है, कुछ तरह की परेशानियां होती हैं, तो ऐसे में साइकेट्रिस्ट डॉक्टर है ना, वो उनको सुनेगा अच्छे से, तो आपको एक अच्छा डिसीजन बताएगा कि आपको फर्दर स्टेप क्या लेना चाहिए, ठीक है। तो ये tablet लाइफ चेंजिंग ड्रग तो है, लेकिन अगर आप इसको गलत तरीके से देते हैं तो पेशेंट की जान भी जा सकती है। तो गाइज़ अगर इस tablet को आप पेशेंट को देते हैं और बाय चांस अगर पेशेंट ने इसके ऊपर शराब को पी ली तो तो ऐसे में जो एंटीडोट है वो आपने देना है। और अगर आपके पास एंटीडोट नहीं है तो गाइस क्या है कि आप इस tablet को लेने के बाद एक तो हाइपोटेंशन होता है, ठीक है, तो ऐसे में एफकोर्लिन इंजेक्शन आता है, ठीक है। एफकोर्लिन हंड्रेड एम जी के अपना आपने सिंगल स्टेट डोज देनी है हंड्रेड एम जी का। पंद्रह मिनट के, अगर वो पंद्रह मिनट में ठीक नहीं होता तो आप दोबारा पंद्रह मिनट के बाद रिपीट कर सकते हैं, और आप एक घंटे में चार इंजेक्शन दे सकते हैं। साथ ही एवेल डिक्सोना को भी आप दे सकते हैं पेशेंट को इंट्रावेनस। तो ये क्या है मेडिसिन, ये इमीडिएटली असर करती हैं जो, और जो इसका एंटीडोट है एंटीजोल, डेढ़ ग्राम। और ये इसकी एक सिंगल डोज है जिससे जो इथेनॉल है उसका जो शरीर में मेटाबॉलिज्म है वो ठीक हो जाएगा। तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन गाइस फिर भी मैं आपको बारी बारी यही चीज़ बोलना चाह रहा हूँ कि आप कभी भी इस tablet को पेशेंट को बिना बताए ना दें। और अगर आपको लगता है कि वो बिना बताए इस tablet को यूज़ नहीं करेगा तो गाइज़ देखिए आपको उसको मोटिवेट तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। मोटिवेट नहीं करेंगे, आप बिना बताए देंगे तो क्या होगा कि अगर पेशेंट ही ना रहे। मैं चाह, मेरे को भी पता है गाइस कि किसी के फादर हैं, किसी के हस्बैंड हैं, किसी का ब्रदर है, यहाँ तक कि कई फीमेल्स हैं वो भी जो ड्रिंक करते हैं, लेकिन अगर वो ही ना रहे जिनके भरोसे घर चल रहा हो या जिनके भरोसे आप हो, अगर वो ही ना रहें तो आप क्या करेंगे, ठीक है। तो आप उन्हें अच्छे से प्यार से समझाएं। सुबह का टाइम काफ़ी अच्छा होता है, उन्हें मोटिवेट करें और अगर वो मोटिवेट हो जाते हैं, एक टाइम तो ऐसा आता है कि पेशेंट मान जाता है, वो भी चाहता है कि वो शराब को छोड़ दे, लेकिन जो शराब की तलब उठती है ना, वो उसको शराब को छोड़ने नहीं देती, जो मन है वो कमज़ोर हो जाता है। और ऐसे में क्या है, बहुत ही मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है सल्फ़र, ठीक है। और सल्फ़र सबसे ज़्यादा अदरक में पाया जाता है, अदरक होता है ना, उसके अंदर सल्फ़र पाया जाता है। तो ऐसे में क्या है कि आप अदरक चूसने के लिए दें, या फिर अगर आपको तलब उठती है, आप शराब छोड़ना चाहते हैं, तो आपको जो बहत्तर घंटे हैं ना, तीन घंटे हैं, वो आपने निकालने हैं। उसके लिए आप अपना जो आपका मन है उसको आपको मजबूत बनाने के लिए कि आपका मन कमज़ोर ना हो, शराब दोबारा पीने का दिल ना करे, तब आपको जब भी शराब की तलब उठे ना, तो आपको सल्फ़र का यूज़ करना है। अदरक पर आप नमक लगाकर उसको चूसें। अदरवाइज़ गाइज़ आप होम्योपैथी की सल्फ़र 200 मेडिसिन का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन गाइज़ अदरक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और आपको अदरक जो है आसानी से मिल भी जाएगा। इसलिए जब भी आपका मन कमज़ोर हो ना और आपको शराब पीने की तलब महसूस हो, तो आप अदरक को यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप नेट पर भी आप गूगल करके देख लेना, जिस चीज़ में सबसे ज़्यादा सल्फ़र की मात्रा हो ना, आप उसका यूज़ करना। और मैं तो अदरक का ही बोलूँगा आपको, नमक लगाकर आप चूसिए और आपका जो दिल है वो काफ़ी मजबूत हो जाएगा, आपका जो मन है वो मजबूत हो जाएगा। सबसे अच्छी चीज़ तो है आपको कॉन्सेंट्रेट करना है, आपको फोकस करना है, और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होती अगर आप अपना मन बना लेते हैं, अगर आपके मन पर लगती है ना कोई चीज़, तो बहुत सारे ऐसे व्यक्ति भी हैं जो बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी चीज़ के उन्होंने शराब को छोड़ी है।
और ऐसे बहुत सारे आपको आर्टिकल्स भी मिल जाएंगे। अगर किसी के दिल पे लगती है ना, या किसी ने ठान ली होती है कि उसने शराब को छोड़ना है, तो वो शराब को छोड़ भी देता है बिना किसी मेडिसिन के। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आप जूझ रहे हैं तो ऐसे में आप सल्फ़र का यूज़ कर सकते हैं। और गाइस देखिए, अगर आप बिना बताए या इस tablet को दे रहे हैं ना, तो आप अगर आप इस tablet को दे रहे हैं तो आपको भी अपना मन मजबूत करना पड़ेगा, क्योंकि पेशेंट कभी ना कभी, जो सामने वाला व्यक्ति है ना, वो कभी ना कभी तो शराब को पिएगा ही। और जो उसको रिएक्शंस होंगी ना, जब तक वो रिएक्शंस नहीं होंगी, जो उसके अंदर का डर है वो नहीं होगा ना उस मेडिसिन के लिए। उसने मेडिसिन वो ले रहा है और मेडिसिन लेने के बाद जो उसको रिएक्शन हुई, जो उसको तकलीफ़ हुई, अगर वो ही तकलीफ़ नहीं होगी शराब को पीने के बाद, ठीक है, तो वो शराब को छोड़ेगा नहीं। क्योंकि ये जो दवाई है इसका यही काम है कि मरीज़ के अंदर डर बिठाना कि वो जब शराब को पिएगा तो उसको वो तकलीफ़ें होंगी। तो इसीलिए आपको खुद को भी मेंटली प्रिपेयर करना पड़ेगा कि आप उस व्यक्ति को ऐसी हालत में देख सकें। ऐसा नहीं है कि उसको थोड़ी बहुत ही तकलीफ़ हुई और चक्के आपने हॉस्पिटल में आप उसको ले गए, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको खुद को भी प्रिपेयर करना पड़ेगा, मेडिसिन देने वाले को भी प्रिपेयर करना पड़ता है, लेकिन आपको वो कंडीशन देखनी पड़ेगी कि पेशेंट की जान पर भी ना बनाए, ठीक है। तो आप खुद को भी प्रिपेयर करें। और I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। इसीलिए प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना उन लोगों के साथ जो इस वीडियो को देखना चाहते हों या फिर जो लोग शराब को छोड़ना चाहते हों या छुड़वाना चाहते हों। तो गाइज़ आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। तो गाइज़ ऐसी ही यूज़फुल वीडियोज़ और टॉपिक्स के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइज़ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।